हेलो क्लास नाइन्थ स्टूडेंट्स, चलिए आज हम लोग Happy Prince चैप्टर स्टार्ट करते हैं और पहले थोड़ा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। The Happy Prince was a beautiful statue. Happy Prince की एक बहुत ही सुंदर स्टैच्यू थी, मूर्ति थी। He was covered with gold और उसे सोने के पत्थरों से ढका गया था। He had a sapphire for eyes और आँखों में रत्न लगे हुए थे। And a ruby in his sword और उसके तलवार में रूबी, रूबी एक भी एक, एक तरह का रत्न होता है जो बहुत महँगा होता है, वो लगा हुआ था। Why did he want to part with all the gold that he had and his precious stones? क्यों वो चाहता था कि सारा सोना और जो कीमती जो स्टोन्स लगे हैं उसके तलवार में वो सब वो दे दे लोगों को, क्यों ऐसा चाहता था? चलिए हम कहानी जब पढ़ेंगे तो इसके बारे में हमें पता चलेगा। High above the city on a tall column stood the statue of the Happy Prince. शहर के एक ऊंचे से चबूतरे पे जो Happy Prince की स्टैचू थी वो लगी हुई थी। He was gilded all over with with thin leaves of fine gold और उसके पूरे मूर्ति पर पतली सी सोने की चादर लगी हुई थी। For eyes he had two bright sapphires, आंखों की जगह पे दो खूबसूरत नीलम, सफ़ायर कहते हैं नीलम को, रत्न होता है एक तरह का, वो लगा हुआ था। Large red ruby glowed on the sword hilt और उसके सोने, उसकी तलवार जो थी उसके हत्थे पर रूबी, ये भी एक तरह का रत्न होता है, वो लगा हुआ था। One night there flew over the city a little swallow. एक रात वहाँ पर एक छोटा स्वेलो, स्वेलो भी एक तरह की चिड़िया होती है, छोटी होती है, वो उड़ती हुई वहाँ पर आ गई उस शहर में। His friends had gone away to Egypt six weeks before, but he had stayed behind. Then he decided to go to Egypt too. और उसके सभी दोस्त जो थे, यानी जो स्वेलो, छोटी स्वेलो थी चिड़िया, उसके जो दोस्त थे वो पहले ही करीब छः सप्ताह पहले ही इजिप्ट चले गए थे। इजिप्ट अफ्रीका में एक देश है, वहाँ चले गए थे। एंड ये रुक गया था पीछे, उनके, वो उनके पीछे रह गया था, रुक गया था। और फिर उसने डिसाइड किया कि वो भी इजिप्ट चला जाएगा।
All day long he flew and at night time he arrived at the city. सारे दिन तो वो उड़ता रहा, लेकिन रात के समय वो इस शहर में आ गया। Where shall I put up put up he said I hope the town has made preparations. उसने कहा कि भाई मैं कहाँ रहूँगा, हो सकता है शहर में कुछ ऐसा इंतज़ाम हो कि उम्मीद करता हूँ कि कुछ ऐसा इंतज़ाम होगा जहाँ ये ठहर सके। Then he saw the statue on the tall column. फिर उसकी नज़र उस मूर्ति पर पड़ी जो ऊंचे चबूतरे पर बनी हुई थी। I will put up there he cried. उसने कहा कि भाई हाँ मैं यहाँ ठहर सकता हूँ। It is the fine position with the plenty of fresh air. कहा कि ये जगह भी बहुत अच्छी है और खूब स्वच्छ हवा भी यहाँ पर मिलेगी। So he alighted just between the feet of the Happy Prince. इसलिए वो Happy Prince के दोनों पैरों के बीच में उतर गया। I have a golden bedroom, he said softly to himself as he looked around. जब इसने आसपास देखा तो देखा फिर अपने आप से उसने कहा कि आज मुझे सोने का कमरा, गोल्ड का गोल्ड का कमरा मुझे मिला है सोने के लिए। And he prepare to go to sleep. और उसने सोने की तैयारी कर ली। But just he was putting his head under under his wings a last drop of water fell on him. अभी वो जस्ट अपने सिर को अपने पंखों के बीच घुसाकर सोने की तैयारी ही कर रहा था कि तभी उसे एक बड़ी सी पानी की बूंद उसके ऊपर गिर गई। What a curious thing, बड़ी अजीब सी बात है। He cried, there is no not a single cloud in the sky. आसमान में तो एक छोटा सा बादल का टुकड़ा भी नहीं है। The stars are quite clear and bright. और आसमान में तारे भी बिल्कुल साफ और चमकदार दिख रहे हैं। येट it is raining, फिर भी बारिश हो रही है। Then another drop fell. अभी वो बेचारा ये सब चीज़ सोच ही रहा, सोच ही रही थी वो चिड़िया कि एक बूंद और उसके ऊपर गिरी। What is the use of a statue if it cannot keep the rain off, he said. इस तो उसने कहा कि इस मूर्ति का क्या फ़ायदा है जब वो पानी की बूंद को ही रोक नहीं पाता है, बारिश की बूंद को ही नहीं रोक पा रहा है। I must look for good chimney pot and he determined to fly away. और तब उसने कहा कि नहीं नहीं, मैं कोई चिमनी पॉट जो होता है ना, चिमनी चिमनी पॉट आपने देखा होगा जहाँ ऊपर में से धुआं निकलने के लिए रहता है और थोड़ा सा कवर्ड रहता है वो, है ना, कि ताकि चिमनी से पानी कमरे के अंदर या चूल्हे पर जाकर ना गिरे। तो इस वजह से क्या होता है, मैं चिमनी पॉट देख लेता हूँ जहाँ पर मैं आराम कर सकूँगा। और उसने तैयारी कर ली कि भाई मैं उड़कर जाता हूँ ऐसी जगह पे। But before he had open the wings a third drop fell.
इसके पहले कि वो अपने पंख खोले वहाँ से उड़ने के लिए, तीसरी बूंद भी उसके ऊपर गिरी। And he looked up and saw ah what did he see तो उसने जैसे ही ऊपर देखा तो देखा उसे, वाह, आहा, क्या दिखाई दिया उसे। The eyes of the Happy Prince were filled with tears उसने देखा कि Happy Prince की आँखें जो है ना, वो आंसुओं से भरी हुई हैं। And tears were running down his golden cheeks और उसके सुनहरे गालों से ये पानी की बूंदें नीचे टपक रही हैं। हिज जो आँसू की बूंदें हैं वो टपक रही हैं। His face was so beautiful in the moonlight that the little swallow was filled with pity और सुनहरे रोशनी में, चाँद की रोशनी में उसका चेहरा इतना सुंदर दिख रहा था कि छोटे स्वेलो को उसके ऊपर बहुत दया आ गई। Who are you he he said उसने पूछा कि तुम कौन हो? I am the Happy Prince तो स्टैचू ने जवाब दिया कि मैं Happy Prince हूँ। Why are you weeping then asked the swallow तो स्वेलो ने पूछा कि भाई तब तुम तुम Happy Prince हो तो रो क्यों रहे हो? You have quite drenched me और रो रो कर तो तुमने मुझे बिल्कुल गीला कर दिया। When I was alive and and had a human heart answered the statue तो इन स्टैच्यू ने जवाब दिया कि जब मैं ज़िंदा था और मेरे शरीर में सचमुच एक इंसान का दिल था I did not know what the tears were तब मैं जानता ही नहीं था कि आँसू क्या होते हैं। For I lived in the palace क्योंकि मैं महल में रहता था। Where sorrow is not allowed to enter और राजा तो ठाट बाट की ज़िंदगी जीता है, कोई दुख तकलीफ़ तो उसको होती नहीं है। तो उसने बताया कि भाई, जहाँ पर तकलीफ़ को तो घुसने का की इजाज़त ही नहीं थी, जहाँ महल में मैं रहता था वहाँ। My courtiers called me Happy Prince और इनके दरबारी जो थे, वो इसे Happy Prince कहते थे। And happy indeed I was और सचमुच मैं बहुत खुश था भी। So I lived and so I died इस तरह से मैं जिया और वैसे ही मर भी गया। Happy Prince and happy sorry and now that I am I am dead they have set me up here so high and I can see the ugliness and all the misery of my city. और उसके बाद जब मेरी मृत्यु हो गई तो उन्होंने मुझे यहाँ पर इतनी ऊँची जगह पर खड़ा कर दिया है जहाँ से मैं अपनी, अपने शहर की जितनी बदसूरती है वो देख सकता हूँ और लोगों की तकलीफ़ों को भी देख सकता हूँ, अपने शहर के लोगों की तकलीफ़ों को भी देख सकता हूँ। And though my heart is made of lead yet I cannot choose but weep और मेरा हार्ट तो लेड का बना हुआ है और इसकी वजह से क्या है, बस मैं रो सकता हूँ और कुछ नहीं कर सकता।
What is he not solid gold said the swallow to himself तो स्वैलो ने अपने आप से कहा कि अच्छा इसका पूरा शरीर जो है वो सोने का नहीं बना हुआ है। He was too polite to make any personal remark लेकिन उस छोटे से स्वैलो ने कोई ऐसा व्यक्तिगत जो कहते हैं कमेंट करना प्रिंस के ऊपर उसको उचित नहीं लगा कि नहीं, मुझे इस तरह से कमेंट किसी के ऊपर नहीं करना चाहिए। Far away continued the statue in a low musical voice मतलब कि थोड़ी दूर पर बहुत ही संगीतमय आवाज़ में उस मूर्ति ने कहा Far away in a little street there is a poor house दूर में एक छोटी सी गली में एक गरीब का घर है। One of the windows is open उसकी एक खिड़की खिड़की खुली हुई है। And through it I can see a woman seated at a table और वहाँ, यहाँ से मैं देख सकता हूँ, वहाँ पर एक महिला जो है बैठी हुई है टेबल के सामने में। Her face is thin and worn उसका चेहरा बड़ा दुबला पतला और थका हुआ है। And she had coarse red hand और उसका हाथ बहुत ही खुरदरा और लाल है। All pricked by the needle ऐसा इसलिए है क्योंकि सुई चुभने से वैसा, वैसी हालत उसके हाथ की हो गई है। For she is a seamstress क्योंकि वो सिलाई करने वाली एक महिला है। She is embroidering flowers on the satin gown for the loveliest of the queen's maid of honour और वो फूलों का साटिन के गाउन पर फूलों की कढ़ाई कर रही है क्योंकि क्वींस मेड जो है उसको ये गाउन देना है। वो बहुत खूबसूरत है। And to wear at the next court ball और इस uh, जो गहना ये है गाउन है उसको अगली बार जब अगली बार जब कोर्ट बॉल होगा बॉल बॉल डांस जो होता है वो डांस होगा उसमें वो पहनेगी। In a bed in the corner of the room her little boy is lying ill और उसी कमरे में एक कोने में वो एक छो, उसका छोटा बेटा है वो बीमार सोया हुआ है। He has a fever उसको बुखार है and is asking his mother to give him oranges और वो अपनी माँ से कह रहा है कि मुझे ऑरेंज खाने के लिए चाहिए, संतरा चाहिए खाने के लिए। His mother has nothing to give him लेकिन माँ के पास कुछ नहीं है कि वो उसको दे सके। बट रिवर वाटर सिर्फ नदी का पानी उसके पास है जो बच्चे को दे सकती है। सो he is crying इसलिए वो रो रहा है। Swallow swallow little swallow will you not not bring her the ruby out of my sword hilt my feet are fastened at the at this pedestal and I cannot move. तो उसने प्रिंस ने उसे कहा कि स्वैलो लिटिल स्वैलो क्या तुम ऐसा कर सकती हो कि मेरे जो तलवार में रूबी लगी हुई है उसको तुम निकाल दो? और मैं तो नहीं कर सकता ये काम क्योंकि मेरे पैर जो है वो तो पेडेस्टल से लगे हुए हैं और मैं तो मूव नहीं कर सकता।
तो चलिए इसके आगे की कहानी नेक्स्ट क्लास में करेंगे। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और प्लेलिस्ट में देखते रहिएगा। आगे जैसे ही मैं कहानी पूरा करूँगी, बढ़ाऊँगी, आगे कहानी प्लेलिस्ट में डाल दूँगी, आप वहाँ सारी स्टोरी को अच्छे से पढ़ सकते हैं। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thank you very much.